Hey students, welcome back to my यूट्यूब चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए बीएससी थर्ड ईयर केमिस्ट्री के थर्ड पेपर फिजिकल केमिस्ट्री के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के नोट्स लेकर आई हूँ। क्वेश्चन है, चालकता मापी अनुमान पर टिप्पणी लिखिए। उत्तर देखेंगे, चालकता मापी अनुमान। यह अनुमापन इस सिद्धांत मतलब इस प्रिंसिपल पर आधारित है, इस प्रिंसिपल पर बेस्ड है कि विलयन की चालकता मतलब जो सॉल्वेंट है उसकी चालकता उसमें उपस्थित आयनों, आयन किसे कहते हैं? आयन एक कण होता है जो कि इलेक्ट्रॉन त्यागने पे, इलेक्ट्रॉन त्यागने पे धन आयन कहलाता है और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पे मतलब इलेक्ट्रॉन लेने पे ऋण आयन कहलाता है। आयनों की संख्या तथा उनके वेग पर निर्भर करती है। किस पर निर्भर करती है? आयनों की संख्या तथा उनके वेग पर। अम्ल में क्षार या क्षार में अम्ल, ये कह सकते हैं कि एसिड में बेस या फिर बेस में एसिड मिलाने पर आयनों की संख्या, जो आयन की संख्या है वो परिवर्तित होने से मतलब बदलने से विलयन की चालकता भी, जो सॉल्वेंट की चालकता है वो भी बदल जाती है या फिर परिवर्तित हो जाती है। इस प्रकार के अनुमापन में अंतिम बिंदु, जो लास्ट बिंदु है, लास्ट पॉइंट है, उस पर विलयन की चालकता न्यूनतम हो जाती है। न्यूनतम का मतलब होता है कम हो जाती है या फिर एक बहुत ही कम लिमिट में आ जाती है। इस, इसे निम्न प्रकार से समझाया जा सकता है। सबसे पहले हम इसका डायग्राम देखेंगे, ठीक है। ये चित्र किस चीज़ का है? एच सी एल और एन ए ओ एच का चालकता मापी अनुमापन है। ये इधर से जो ये वाई गया है, ये क्या है? प्रेक्षित चालकता है। और ये क्या है? एन ए ओ एच का आयतन एक्स। ये जो ये एक्स वाला लाइन है, ये N A O H sodium hydroxide का आयतन है और यहाँ से रेखा गया है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेंगे तो आप ले सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। अब हम सबसे पहले ए नंबर पे देखेंगे प्रबल अम्ल एच सी एल मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल व प्रबल क्षार एन ए ओ एच मतलब सोडियम हाइड्रोक्साइड के मध्य मतलब के बीच अनुमापन।
HCl व NaOH के बीच अनुमापन। ज्ञात सांद्रता वाले अम्ल को मतलब एसिड का एक निश्चित आयतन 20 मिलीलीटर लेकर उसमें चालकता सेल को डुबा दिया जाता है। जो चालकता बैटरी है उसे उस पर जो सांद्रता है उस पर डुबा दिया जाता है। अब इस विलयन में, विलयन किसे कहा जाता है? सॉल्यूशन को, ठीक है, जो घोल होता है उसे कहा जाता है। में ब्यूरेट द्वारा, ब्यूरेट एक उपकरण है, उसके द्वारा एक मिलीलीटर NaOH विलयन मिलाते हैं तथा चालकता माप लेते हैं। इसके पश्चात मतलब इसके बाद NaOH सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन की थोड़ी थोड़ी मात्रा मिलाते हुए प्रत्येक बार चालकता माप ली जाती है। जो NaOH है उसके विलयन को थोड़ा थोड़ा करके मिलाते हैं और उसका क्या नाप लेते हैं? चालकता। HCl विलयन मतलब हाइड्रोक्लोरिक विलयन में NaOH मिल, विलयन मिलाने पर अधिक गतिशील H प्लस आयन कम गतिशील, जो H प्लस आयन है वो अधिक गतिशील होता है, ठीक है, और जो कम गतिशील होता है वो कौन होता है? Na प्लस आयन द्वारा विस्थापित हो जाता है, जिससे विलयन की चालकता घटती जाती है। अम्ल का पूर्ण उदासीनीकरण हो जाने पर विलयन में केवल Na प्लस और Cl माइनस आयन रह जाते हैं, जिसे विलयन की चालकता न्यूनतम रह जाती है। जो उसकी चालकता है वो बहुत कम रह जाती है। अब देखेंगे इसका structure H plus plus Cl minus plus Na plus plus O H minus, ठीक है। इसमें ये H प्लस क्या है? अम्ल है, और Cl माइनस क्या है? क्षार है। फिर यहाँ Na प्लस अम्ल है और OH माइनस क्षार है। जब ये क्रिया करता है तो Na plus plus Cl minus plus H two O देता है, ठीक है। क्या क्या दिया? अम्ल दिया, क्षार दिया और जल दिया। उदासीनीकरण के पश्चात NaOH विलयन मिलाने से विलयन की चालकता फिर से बढ़ने लगती है, क्योंकि OH माइनस आयन, ये OH माइनस क्या है? क्षार है, की गतिशीलता का मान अधिक है। विलयन की चालकता को YX पर तथा NaOH के आयतन को XX पर आलेखित कर करके करने पर चित्रानुसार ग्राफ प्राप्त होता है। चलिए देखते हैं। देखिए इस प्रकार का ग्राफ प्राप्त होता है।
चालकता का न्यूनतम मान अनुमापन के अंतिम बिंदु को दर्शाता है। जो लास्ट बिंदु है वो कहाँ दर्शाता है? चालकता का न्यूनतम मान में अंतिम बिंदु को दर्शाता है, दिखाता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे दुर्बल अम्ल तथा प्रबल क्षार के मध्य अनुमापन, चालकता मापी अनुमापन। ये उसका ग्राफ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले क्या दिया है, Y में प्रेक्षित चालकता Y, और यहाँ पर जो ग्राफ, ग्राफ में ये जो लाइन दिया है, ये लाइन के बाद ये क्रॉस का चिन्ह दिया है, यहाँ पर अंतिम बिंदु है, लास्ट पॉइंट, और ये NaOH का आयतन X है, ठीक है। अब आगे देखेंगे दुर्बल अम्ल C H three C double O H व प्रबल क्षार NaOH के मध्य अनुमापन। ये C H three C double H C double O H N A O H क्या है? ये अम्ल है और ये क्षार है। अब बी नंबर पे देखेंगे दुर्बल अम्ल C H three C double O H व प्रबल क्षार एन ए ओ एच के मध्य अनुमापन। जो C H three C double O H है उसे एसिटिक अम्ल कहते हैं और एन ए ओ एच को क्या कहते हैं? सोडियम हाइड्रोक्साइड। इन दोनों के बीच क्या करेंगे? अनुमापन निकालेंगे, ठीक है। दुर्बल अम्ल C H three C double O H तथा प्रबल क्षारक एन ए ओ एच के मध्य अनुमापन करने पर अनुमापन वक्र दिए गए चित्रानुसार प्राप्त होता है। यहाँ पर चित्र बना हुआ है, इस अनुसार प्राप्त होता है, ठीक है। इसका वक्र शुरू में जब केवल C H three C double O H रहता है, स्टार्टिंग में सबसे पहले क्या रहता है, C H three C double O H मतलब एसिटिक अम्ल रहता है, तब विलयन की चालकता, जो सॉल्वेंट है उसकी चालकता बहुत कम होती है, क्योंकि C H three C double O H दुर्बल मतलब कमजोर विद्युत अपघट्य है। जैसे जैसे एन ए ओ एच मिलाया जाता है, मतलब जो सॉल्वेंट है उसमें एन ए ओ एच जो क्षार है सोडियम हाइड्रोक्साइड, उसे मिलाया जाता है तो विलयन की चालकता बढ़ने लगती है, क्योंकि ये क्या है, प्रबल है, क्योंकि अत्यधिक आयनित होने वाला C H three C double O N A बनता है। यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर दिया है, सी जब स्टार्टिंग में C H three C double O H होता है उसमें N A plus plus O H minus होता है, ये क्या है? अम्ल है, ये क्षार है, आ, मतलब ये धन आयन है और ये ऋण आयन है, ठीक है। जब ये क्रिया करते हैं तो C S three C double O minus plus N A plus plus H two O बनाते हैं। जब यहाँ ये इसका क्या है, ऋण आयन है, ये धन आयन है और ये जल है, ठीक है। जब संपूर्ण C S three C double O H का एन ए ओ एच द्वारा उदासीनीकरण उदासीनीकरण हो जाता है तो एन ए ओ एच की और मात्रा मिलाने पर मुक्त ओ एच माइनस आयनों के कारण विलयन की चालकता में अत्यधिक वृद्धि होती है। मतलब इसका जो चालकता है वो बढ़ती है। चित्र में जहाँ दो रेखाएं एक दूसरे को जिस बिंदु पर काटती है, चित्र देख के बताते हैं। यहाँ देखिए, ये दो रेखाएं हैं यहाँ से यहाँ तक, और ये अंतिम बिंदु है जो यहाँ पास बिंदु के पास इसको काटती है, वह अंतिम बिंदु लास्ट पॉइंट को प्रकट करता है। अब हम इसकी विशेषता या लाभ देखेंगे, किसकी? चालकता की। पहला नंबर पे है तनु विलयनों का अनुमापन किया जा सकता है। इसके द्वारा क्या किया जा सकता है? तनु विलयनों का अनुमापन किया जा सकता है। दूसरे नंबर पे है रंगीन विलयनों में जब सूचक संतोषजनक कार्य नहीं करते, मतलब आराम से कार्य नहीं करते, काम नहीं करते, उस स्थिति में भी चालकता मापी अनुमापन सफलतापूर्वक किया जा सकता है। थर्ड है प्राप्त परिणाम, मतलब जो रिजल्ट प्राप्त होता है, जो रिजल्ट मिलता है, अधिक विश्व विश्वसनीय तथा सही होता है, क्योंकि अंत बिंदु ग्राफ आलेखन से प्राप्त होता है। जो अंतिम बिंदु है उस ग्राफ आलेखन से वो रिजल्ट प्राप्त होता है, इसलिए वह सही होता है। अब फोर्थ नंबर पे देखेंगे अम्लों तथा क्षारकों, जो एसिड होता है और जो बेस होता है, उसके मिश्रण उसके मिश्रण का साथ साथ अनुमापन किया जा सकता है। हमारा टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ। अगर आपको हमारे चैनल से हेल्प मिलती हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट कर कर बताएं कि अगली वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। Thank you.